दोस्तों, माफिया डॉन Atiq Ahmed ने सालों पहले ही अपनी मौत की भविष्यवाणी कर दी थी। आज से ठीक 19 साल पहले 2004 के लोकसभा चुनाव के दौरान Atiq Ahmed ने अपनी मौत को लेकर एक बहुत बड़ी बात कही थी। उसने कहा था, एनकाउंटर हुई या पुलिस मारी या फिर अपनी ही बिरादरी का सिर फिरा, सड़क के किनारे पड़ा मिले, यानी कोई भी मारे मैं सड़क के किनारे पड़ा हुआ मिलूंगा। और आज वही हुआ। प्रयागराज मेडिकल कॉलेज के सामने हत्या के बाद वो और उसका भाई सड़क के किनारे पड़े हुए थे। दोस्तों, ये बात उस समय की है जब Atiq Ahmed ने 2004 के आम चुनाव में फूलपुर लोकसभा सीट से अपनी दावेदारी पेश की थी। लेकिन शायद 19 साल पहले ही Atiq को आशंका थी कि उसकी माफिया बिरादरी के लोग ही उसकी हत्या की वजह बन सकते हैं। तब Atiq ने पत्रकारों के सामने ये बात कही थी। प्रयागराज में Atiq उस वक्त कुछ चुनिंदा पत्रकारों के साथ बैठता था। इस दौरान कई पत्रकार उससे कई तरह के सवाल कर रहे थे, जिसका वो अपने अंदाज में जवाब दे रहा था। उसी वक्त एक पत्रकार ने उससे सवाल किया कि आप इतने बड़े माफिया हैं, आपको डर नहीं लगता है? तब Atiq ने अपने अंत यानी कि मौत के बारे में ये बात कही थी और ऐसी भविष्यवाणी कर दी थी जो आज सच हो गई। प्रयागराज में 15 अप्रैल की रात जिस तरह से Atiq का अंत हुआ, 19 साल पहले उसने इसी प्रकार के अंत की बात कही थी। दोस्तों, Atiq ने यह भी कहा था कि अपराध की दुनिया में सबको पता होता है अंजाम क्या होता है। Atiq को आशंका थी कि उसकी बिरादरी यानी कि माफियाओं में से ही कोई उसकी हत्या का कारण बन सकता है। 19 साल बाद Atiq की आशंका सही साबित हुई। प्रयागराज के धूमनगंज इलाके में अस्पताल में मेडिकल चेकअप के लिए ले जाने के दौरान माफिया डॉन Atiq Ahmed और अशरफ की गोली मारकर हत्या कर दी गई। तीन हमलावरों ने इन हत्याकांड को अंजाम दिया, उन्हें पकड़ लिया गया है। दोस्तों, Atiq Ahmed से जुड़े हर अपडेट के लिए, हत्याकांड के हर एंगल के लिए ultachasmauc से जुड़े रहिए। हत्या पर जश्न मनाने वाला गोदी मीडिया कभी आपको सच नहीं दिखाएगा। तो दोस्तों, जो गोदी मीडिया छुपाएगा, ultachasmauc आपको वही दिखाएगा। नमस्कार।